तो गाइस आज ना ब्रेड और आलू से बहुत ही मज़ेदार सा नाश्ता जो है ना मैं अपने किचन में बनाने वाली हूँ और इसकी वीडियो मैं आपके साथ भी शेयर करने वाली हूँ। तो ये नाश्ता जो है ना वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है खाने में। बच्चों के इवनिंग snacks में हम इसको बना सकते हैं, लंच बॉक्स में भी हम इसको बना के दे सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है और बहुत इजी है ये बनाना। तो यहाँ पे सबसे पहले ना मैंने एक बॉल में तीन से चार से पाँच जो है ना मैंने आलू ले लिए हैं। ये मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं मैंने और यहाँ पे मैंने चार पीस जो है ना मैंने ब्रेड ले लिए हैं। कोई भी ब्रेड जो है हम यहाँ भी यूज़ कर सकते हैं। तो आलूओं को मैंने बॉईल करके उनके छिलके निकाल लिए हैं और ब्रेड को ऐसे तोड़ के मतलब कि रफली तोड़ के मैं ऐसे डाल दूँगी आलू के बीच में। और थोड़े से ये मटर के दाने थे मेरे पास, ये मैंने बॉईल करके इसमें डाल दिए हैं। लहसुन और अदरक का पेस्ट मैंने पीस के रखा था, वो इसमें ऐड कर दूँगी। और इसमें हम ऐड कर देंगे ये अपना काटा हुआ प्याज। ये नाश्ता बहुत ही जल्दी बन के जो है वो तैयार हो जाता है। थोड़ा सा इसमें मैं चिली फ्लेक्स ऐड करूँगी और अच्छी तरह से ना इसे हम एक डो फॉर्म में मिक्स कर लेंगे। तो हमें ना सारे मिक्सचर को ना अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और इसे एक डो फॉर्म में हमें तैयार कर लेना है। तो इसमें कुछ मसाले हम डालेंगे। तो सबसे पहले आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा, आधा छोटा चम्मच पीसा हुआ जीरा इसमें डालेंगे, आधा छोटा चम्मच धनिया डालेंगे इसमें। थोड़ी सी इसमें पिज़्ज़ा सीजनिंग डाल रहे हैं हम, इससे जो है ना फ्लेवर और खुशबू बहुत ज़्यादा अच्छी आती है इसकी। ब्लैक पेपर पाउडर डाल रहे हैं थोड़ा सा और इसमें हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जो है ना वो नमक डालेंगे। थोड़ी सी हम अजवाइन डाल रहे हैं, अजवाइन से भी ना इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है और वैसे भी अजवाइन जो है बहुत ज़्यादा अच्छी होती है हमारी सेहत के लिए। और कसूरी मेथी डाल दी है मैंने दो पिंच के करीब और इन्हें भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये नाश्ता ना कुछ ही मिनटों में बनके तैयार हो जाता है। मतलब कि अगर आपको जल्दी है ना बच्चों के टिफ़िन बनाने की तो आप इसे जल्दी से बना सकते हैं और अपने बच्चों को खिला सकते हैं। तो सारे मसाले जो है ना मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिए हैं। तो यहाँ पे ना आधा टीस्पून मैं ना ऑयल डालूँगी इसमें। कोई भी ऑयल इसमें डाल सकते हैं हम और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे हम।
तो अभी मैं क्या करूँगी, एक प्लेट को ना मैं ग्रीस कर लूँगी पहले तेल के साथ और फिर थोड़ा सा तेल मैं अपने हाथ में लगाऊँगी और इसके हम ना टिक्कियाँ या सिलेंडर शेप इसको दे सकते हैं या मतलब कि किसी भी शेप में हम इसके जो snacks हैं ना बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं इसे सिलेंडर शेप दे रही हूँ। और आप देख सकते हैं ये डो कितना अच्छा बना है, हमारे हाथ से बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है। तो इसे क्या करेंगे, हम अपने ब्रेड क्रम में थोड़ा सा घुमा के और इसे एक बार प्रेस कर लेंगे, जिससे जो हमारे क्रम्स हैं ना ये अच्छी तरह से चिपक जाएं इसमें। तो यहाँ पे कुछ snacks मैंने सिलेंडर शेप में बना लिए, कुछ मैंने स्क्वायर शेप में बना लिए और कुछ मैंने बना लिए सर्कल शेप में। अभी जो बच्चे हैं ना वो जो भी उनको शेप पसंद होगी वो आसानी से खा सकेंगे। और आप देख सकते हैं ये कितने मज़ेदार लग रहे हैं देखने में। तो सारे snacks जो है ना मैंने बना के तैयार कर लिए हैं। तो अभी हम इनको कर देंगे साइड में और इनको हम कर लेंगे फ्राई। तो आप चाहें इसे shallow fry, deep fry, air fry कर सकते हैं। तो यहाँ पे ना एक कढ़ाई पे मैंने थोड़ा सा तेल डाल लिया है। तो यहाँ पे ना एक कढ़ाई में मैंने तेल गर्म करने के लिए डाल दिया था। तो जो बनी हुई हमारी ये snacks हैं ना हम इस तेल में डाल देंगे और जब तक ये एक साइड से पक ना जाए तब तक हम इन्हें छेड़ेंगे नहीं। अगर हम हम इन्हें ना कच्चा हिलाते हैं तो ये बीच से टूट जाते हैं। तो एक साइड से पकने दें इन्हें अच्छी तरह से। तो ऊपर से हल्का हल्का सा ऐसे तेल हमें इनके ऊपर डालते जाना है, जिससे ये ऊपर से भी अच्छी तरह से पक जाएं। तो जो snacks हमारे पक गए हैं तो उन्हें हम निकाल लेंगे एक नैपकिन पे। तो यहाँ पे मैंने एक टोकरी में पेपर डाल के इसे निकाल दिया है ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए इसमें। तो हमारे ये कटलेट्स जो है ना वो कितने ज़्यादा अच्छे बने हैं, आप देख सकते हैं। और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा यमी लगते हैं। तो अभी इनको सर्व करेंगे एक प्लेट में। इसके ऊपर डालेंगे थोड़े से चाट मसाला, थोड़ा सा स्प्रिंकल करेंगे इसमें सीजनिंग, पिज़्ज़ा सीजनिंग और चिली फ्लेक्स। अगर मिर्ची नहीं खाते हैं तो अवॉइड कर सकते हैं आप मिर्ची को। और हमारा ये मज़ेदार सा snacks जो है ना वो इवनिंग के चाय के साथ बनके तैयार हो चुका है। और डिप इसकी तैयार करी है मैंने शेजवान सॉस, मेयोनीज़ और चिली सॉस को डाल के और थोड़ा सा इसमें कच्चा गार्लिक डाला हुआ है, जिससे ये जो सॉस है ना बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है खाने में। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करिए। मैं मिलती हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.